ओम शांतिंग आज 23 अप्रेल 2014 बाबा के ही महवाक्या हैं मीथे बच्चे बाप जो शिक्षाएं देते हैं उन्हें अमल में लाओं तुम्हें प्रतज्या कर अपने वच्चन से फिरना नहीं है आज्या का ओलंगन नहीं करना है प्रश्ण है तुम्हारी पढ़ाई का सार क्या है तुम्हें कौन सा अभ्यास अवश्य करना है उत्तर है तुम्हारी पढ़ाई है वान प्रस्थ में जाने की इस पढ़ाई का सार है वानी से परे जाना बाप ही सबको वापस ले जाते है तुम बच्चों को घर जाने के पहले सतुप्रधान बनना है इसके लिए एकांत में जाकर देही अभिमानी रहने का अभ्यास कर और शरीरी बनने का अभ्यास ही आत्मा को सतुप्रधान बनाएगा धारना के लिए मुख्य सार है पहला सतुप्रधान बनने के लिए जात्की जात्रा से अपनी बैटरी चार्ज करनी है अभुल बनना है अपना रजिस्टर अच्छा रखना है कोई भी गफलत नहीं करनी है दुसरा कोई भी बेकाइदे कर्म नहीं करना है माया के तूफानों की परवाहा ना कर करमिंद्रिय जीत बनना है लिवर घडी समान अक्युरेट पुरुशार्थ करना है वर्दान है सेवाद्वारा खुशी शक्ती और सर्व की आशिर्वात प्राप्त करने वाली पुन्य आत्मा भवर। सेवा का प्रत्यक्षफल खुशी और शक्ती मिलती है सेवा करते आत्माओं को बाप की वर्सी का अधिकारी बना देना यह पुन्य का काम है जो पुन्य करता है उसको आशिर्वात जरूर मिलती है सभी आत्माओं के दिल में जो खुशी के संकल्प पैदा होते वहशुप संकल्प आशिर्वात बन जाते है और भविश्य भी जमा हो जाता है इसलिए सदा अपने को सेवाधारी समच सेवा का अविनाशी फल, खुशी और शक्ती सदा लेते रहो स्लुगन है मन्सा वाच्चा की शक्ती से विग्न का परदा हटादो तो अंदर कल्याण का दृष्य दिखाई दे आउम शाते आउम झाल स्नुद्य ओता है प्राध